नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ePostal Network पर, डाक विभाग का सबसे विश्वसनीय यूट्यूब चैनल और सबसे बड़ा पोस्टल कोचिंग इंस्टीट्यूट, जहां से हर साल आ, बहुत सारे पोस्टल एम्प्लॉयज़ प्रमोशंस लेते हैं और अपने सपने पूरे करते हैं। डिपार्टमेंट में जो ऑफिसर बनने का सपना होता है वो यहाँ से पूरा होता है। आज का जो वीडियो है वो है ARMY POSTAL SERVICE के ट्रांसफ़र प्रोसेस पे, या फिर प्रिसाइजली बोले तो इसको कहते हैं डेप्यूटेशन का प्रोसेस। डेप्यूटेशन, ठीक है। डेप्यूटेशन क्या होता है? देखिए, डेप्यूटेशन होता है आप अगर अपने मौजूदा नौकरी से आपको एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में जब भेजा जाता है कुछ समय के लिए, उसको हम डेप्यूटेशन कहते हैं, ठीक है। तो डेप्यूटेशन का पूरा प्रोसेस समझाएंगे और ये हमने हाथ से आप लोगों को जो है बना के तैयार किया है, तो क्योंकि जब हम डॉक्यूमेंट से समझाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा लोगों को कन्फ्यूजन भी हो जाता है। तो हम चाहते हैं कि आप अगर हमसे जुड़े तो आसान से आसान भाषा में आप लोग समझ जाए, तो हमने हाथ से बनाए हुए हैं। और आपको ये जो पीडीएफ है वो हमारे WhatsApp का जो चैनल होता है, जिसका लिंक हम नीचे दे देंगे, उसमें दे भी देंगे, ठीक है। ये पहला वीडियो है सीरीज़ का, हम एक पूरा सीरीज़ बनाएंगे जिसमें हम प्रॉपर डिस्कस करने वाले हैं कि जीडीएस का, जीडीएस हो गए, एमटीएस हो गए, पोस्टमैन हो गए, डिपार्टमेंटल एम्प्लॉयज़ अगर वो डेपुटेशन में जाएंगे तो पूरा प्रोसेस क्या रहेगा, ठीक है। हम इसके बाद आप लोगों को फैसिलिटी क्या मिलने वाली है ये भी समझाने वाले हैं, साथ ही साथ आप लोगों को सैलरी क्या मिलेगी ये भी समझाएंगे। चौथी बात, क्या आर्मी में आप अगर जा रहे हैं, ARMY POSTAL SERVICE में जा रहे हैं, क्या आपको पूरा दर्जा मिलेगा, कितना दर्जा मिलेगा, कितने वक्त के लिए मिलेगा, वो सारी चीज़ें एक एक करके सीरीज़ में आप लोगों को कंप्लीट करेंगे। पर पहला जो वीडियो है आज का वो होगा प्रोसेस पे था, ठीक है। ये प्रोसेस का वीडियो होने वाला है और ये आ, जो आप अभी देख रहे हैं आ, ये ऑल सी पी एम जीज़ के लिए होता है, ठीक है। क्या प्रोसेस रहना है, ये सारे सी पी एम जीज़ को ऑर्डर होते हैं। आ, वैसे आप क्योंकि हमसे जुड़े हैं तो हम आपको ये सारी चीज़ें बता रहे हैं ताकि आप लोग को क्लियर हो कि आपकी भर्ती कैसे होने वाली है, ठीक है। तो शुरू करते हैं हम, ठीक है, शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोग जो भी होंगे डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट से जो भी वॉलेंटियर होंगे, जो ARMY POSTAL SERVICE में जाना चाहते हैं, वर्दी पहनना चाहते हैं, उनको सबसे पहले फॉर्म जो है वो फिलअप करना होता है, ठीक है। फॉर्म फिलअप करना होता है और ये फॉर्म आप लोगों को S P S S P office से मिलेगा और आजकल तो WhatsApp ग्रुप में भी आपको मिल जाएगा जिसमें आप लोग जुड़े हुए हैं, आपके पोस्टल डिपार्टमेंट का जो ग्रुप है, ठीक है। तो वो फॉर्म आप लोग फिलअप करेंगे एकदम करेक्ट इन्फॉर्मेशन के साथ और सबमिट कर देंगे S P S S P या फिर डिविजनल हेड के पास आप जाके जो है कर देंगे, ठीक है।
सबमिट करने के बाद अब काम शुरू हो जाएगा डिविजनल हेड का। जो S P S S P है उस लिस्ट को जितने भी लोगों ने भरा है उस फॉर्म को फॉरवर्ड कर देंगे ARMY POSTAL SERVICE के डायरेक्टरेट में, ठीक है। और ये प्रोसेस जो कि नॉर्मल नियम के अनुसार फरवरी और जुलाई में होना है, ठीक है। मतलब नॉर्मली वैसे तो वैकेंसी आती नहीं है, कम ही आती है, जब आएगी वैकेंसी आपके सर्कल में तो फरवरी और जुलाई के महीने में ये प्रोसेस होता है, ठीक है। इसके बाद S P S S P जो होता है वो एप्लीकेशन चेक करते हैं, ठीक है। एक तो लिस्ट भेज दिया, पर वो एप्लीकेशन जितने भी आए हुए हैं उनको अच्छे से चेक करेंगे। जितने भी एप्लीकेशन कंप्लीटेड होंगे और करेक्ट डिटेल्स होंगे उन, उन, अ, जो कैंडिडेट्स हैं उन सारे कैंडिडेट्स को भेज दिया जाता है आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस ARO या फिर ZRO जो है जोनल रिक्रूटिंग ऑफिस में, ठीक है। आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस में अगर डिटेल्स आपके सही है तो भेज दिया जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ, आ, जो डिविजनल हेड होता है वो एक सर्टिफिकेट भी अपना बनाता है, ठीक है। आपको नहीं करना है सर्टिफिकेट, डिविजनल हेड तैयार करेगा कि अगर अनफिट पाया जाएगा तो फिर वापस डिपार्टमेंट में ज्वाइन करा दिया जाएगा, ठीक है। तो ये सर्टिफिकेट तैयार करेगा और जो सर्विस बुक होता है उसका फर्स्ट पेज जो है वो तैयार करके, तैयार करके रखेगा, ठीक है। इसके बाद आप लोग जब जाएँगे आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस या जोनल रिक्रूटिंग ऑफिस में, आप लोगों का प्रिलिमिनरी मेडिकल चेकअप होगा जो कि अप्रैल या सितंबर महीने में होगा, ठीक है। नॉर्मल चेकअप होगा यहाँ पे, फाइनल नहीं, नॉर्मल की आप लोग ठीक से चल पाते हैं, बोल पाते हैं, ड्यूटी कर सकते हैं, सारी चीज़ें चेक होंगी आपकी बॉडी की, ठीक है। इसके बाद S P S S P जो होते हैं हमारे, यानी जो डिविजनल हेड होते हैं, वो जितने भी मेडिकली फिट, अ, जो है, र-, पहले तो वो पहले अपना रेकमेंड कर देंगे कि अगर आप नॉर्मल कैंडिडेट है, फिजिकली हैंडीकैप्ड नहीं है, नॉर्मल कैंडिडेट है, तो अप्रैल से सितंबर के महीने में, अप्रैल या सितंबर के महीने में डिविजनल हेड ही रेकमेंड कर देंगे, ठीक है, कि जो जो रिकमेंडेड है उनके एप्लीकेशन भेज दिए जाएँगे आपके OIC ARMY POSTAL SERVICE यानी ऑफिसर इंचार्ज को भेज दिए जाएँगे, ठीक है। एक तो आपका चेकअप भी होगा वहाँ पे, और जो फिट है S P S S P जानते हैं आप फिट है, उनका जो है एप्लीकेशन भेज दिया जाएगा officer in charge army postal service को, ठीक है। अब आ जाते हैं officer in charge army postal service के रिकॉर्ड यानी उनके ऑफिस में क्या-क्या होने वाला है। तो आपको बता दें, सबसे पहले ARMY POSTAL SERVICE का जो रिकॉर्ड ऑफिस है या फिर OIC जो है वो चेक करेंगे कि आपके सर्टिफिकेट के करेक्टनेस चेक करेंगे कि सब कुछ सही है कि नहीं सर्टिफिकेट में, ठीक है। जो भी S P S S P ने भेजा है उसका सर्टिफिकेट चेक करेंगे। फिर इसके बाद आ, जितने भी सर्टिफिकेट सही पाए जाते हैं, एप्लीकेशन भी सही पाए जाते हैं, उन कैंडिडेट का नाम फील्ड फोर्स लिस्ट में, इस सूची में एंटर कर दिया जाएगा। और इसके बाद कंफर्मेशन जो है कि ये सारे कैंडिडेट जो है सर्टिफिकेट सही है, ये जेड आर ओ या फिर ए आर ओ में आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस में भेज दिया जाएगा, ठीक है। फिर सब कुछ करेक्ट पाया गया, सर्टिफिकेट भी सही है, एप्लीकेशन भी सही है, फिर इसके बाद आपके S P S S P को इन्फॉर्म कर दिया जाएगा कि इतने कैंडिडेट हमको सही लगे, इनको अभी रिलीव कर दो, ठीक है। फाइनल रिलीव नहीं है, अभी के लिए रिलीव कर दो और इस फॉरवर्ड इस लिस्ट को ARMY POSTAL SERVICE के डायरेक्टरेट में फॉरवर्ड कर दिया जाता है, ठीक है। फिर आ जाता है आपके S P S S P के पास, यानी डिविजनल हेड के पास। इसके बाद वो रिलीव कर देता है उस कैंडिडेट को और ये नॉर्मली अप्रैल या सितंबर, अप्रैल अप्रैल के महीने में या सितंबर के महीने के 20 तारीख तक हो जाता है, ठीक है। 20 तारीख को कर देना है। रिलीव कर दिया कैंडिडेट को, फिर कैंडिडेट आ जाता है आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस में, उस वहाँ पे उसका फिज़िकल टेस्ट होता है और फाइनल मेडिकल होता है, ठीक है। तो ये भी 20 तारीख तक जो है, 20 तारीख तक कर देना है, अप्रैल महीने के या सितंबर महीने के। आप फिज़िकली फ़िट है कि नहीं, मेडिकली फिट है कि नहीं, ठीक है। तो आपको बता दें, फिट होने के लिए आपको शेप वन कैटेगरी में आना होता है मेडिकल फिटनेस के। शेप वन में कई सारी चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है। शेप में आपकी आँखें आ जाती है, ठीक है, हियरिंग आ जाती है, आपका चलना ढलना हर चीज़ नॉर्मली चेक होता है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट नहीं होता है। जब वैकेंसी बहुत कम होंगी तो स्ट्रिक्टनेस थोड़ी बढ़ जाएगी, जब वैकेंसी अच्छी खासी होंगी तो स्ट्रिक्टनेस कम हो जाएगी, काफ़ी जो है यहाँ पे चेक होता है, ठीक है। इसके बाद आप फिर फिज़िकली मेडिकली फिट है कि नहीं ये इन्फॉर्म कर दिया जाएगा आपके S P S S P को, ठीक है। अब आपका सर्टिफिकेट भी सही था जो department S P S S P ने बनाया, ठीक है, सर्टिफिकेट भी सही पाया गया। सर्टिफिकेट कुछ नहीं होता, ये नॉर्मली होता है। आपका एप्लीकेशन फॉर्म भी सही पाया गया, आपका फिटनेस भी मेडिकली भी आप फिट है, ये सब अगर आप हो जाता है, इसके बाद आप लोगों को S P S S P यानी डिविजनल हेड जो है वो रिलीव कर देते हैं, ठीक है, सिविल ड्यूटी से, यानी अब आप सिविलियन नहीं रहेंगे, अब आप आर्मी के यानी डिफेंस के बंदे हो जाएँगे। तो आपको सिविल ड्यूटी से रिलीव कर दिया जाएगा सारी डॉक्यूमेंट्स के साथ, और लास्ट पे सर्टिफिकेट तैयार करके डिविजनल हेड आपको भेज देंगे, ठीक है। कहाँ भेजेंगे? आर्मी रिक्रूटिंग ऑफिस में ही भेजेंगे और जोनल रिक्रूटिंग ऑफिस में भेज देंगे, ठीक है, दोनों में से किसी एक में भेज के फिर वो लोग रहदारी सर्टिफिकेट अपना तैयार करेंगे और आपको भेज देंगे ARMY POSTAL SERVICE के सेंटर पे जो कामटी में है, ठीक है, जो महाराष्ट्र में है, और वहाँ पे आपका जो भी बेसिक ट्रेनिंग है होगी, ठीक है। तो ये नौ स्टेप्स में आप लोगों को सिलेक्ट कर लिया जाता है। इसमें आपको क्या करना होता है, ये तो हमने आपको बता दिया कि S P S S P क्या करेगा। बेसिकली ये जो आपको हमने वीडियो बनाया ये S C P M Gs के लिए होता है, उनको डायरेक्शन होता है। तो आप लोगों को कुछ नहीं करना होता है, आप लोगों को एप्लीकेशन सही से भरना होता है, जेन्युइन इन्फॉर्मेशन देनी होती है, ठीक है। एक बार एप्लीकेशन आप भरने के बाद आप लोग एआरओ में जब जब बोलेंगे एआरओ में जाके फिटनेस वगैरह चेकअप कराएंगे, ठीक है। एक बार प्रिलिमिनरी, ठीक है, एक बार भेजा जाएगा नॉर्मल चेकअप के लिए, इसके बाद एक बार फाइनल चेकअप के लिए, और इसके बाद सब सही पाया जाता है तो आप लोगों को सीधा एपीएस सेंटर भेज दिया जाता है। तो आप लोगों के लिए दो चार ही स्टेप है और बाकी ये जो हमने आपको पूरा बताया ये फुल प्रोसेस है, ठीक है, क्योंकि आप हमसे जुड़े हैं तो हमारा काम है आपको अच्छे से पूरा डिटेल में समझाना, ठीक है। तो ये हो गया। तो इसमें जो होता है डिपार्टमेंटल एम्प्लॉय ही जा सकते हैं, ग्रामीण डाक सेवकों के लिए आ, जो है कई सालों से नहीं लिया जा रहा है, लेकिन इस बार अरुणाचल प्रदेश के आ, सर्कुलर में जीडीएस को भी इंक्लूड किया गया है, तो शायद इस साल आप लोगों को भी इंक्लूड करा जा सकेगा। आ, आगे देखते हैं, जब डिटेल्स आएंगे हम आपको शेयर कर देंगे, ठीक है। वैसे आप डिपार्टमेंटल एम्प्लॉयज़ के लिए होता है, ठीक है। तो ये हो गया। नेक्स्ट चीज़, अगर अभी तक आप वीडियो पे बने हुए हैं और आपको इस तरह से चीज़ें समझ में आती है, हम जैसे समझाते हैं, तो आप लोगों को डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम की तैयारी अभी से शुरू करनी है और आपको हमारे साथ ज़रूर जुड़ना चाहिए। तो जो डीओपी का 2024 डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम है, एलडीसी की तैयारी फर्स्ट फरवरी से हम शुरू करें। महीने के हर एक तारीख से, एक तारीख से हर महीने के हम शुरू कर देते हैं। आप लोगों को जो अगर जुड़ना है तो ये WhatsApp नंबर है हमारा eight six three eight five eight seven six nine eight, या तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, आप लोग जुड़ सकते हैं। यहाँ पे आप लोगों को वीडियो लेक्चर, नोट्स वगैरह की, ठीक है, वीडियो लेक्चर हो गया, नोट्स हो गया, ठीक है, हैंडमेड नोट्स हो गया, MCQ test, mock test, previous year question, सारी चीज़ें करवाई जाएंगी ताकि आप लोग जल्द से जल्द ऑफिसर बनने, प्रमोशन ले सकें, ठीक है। तो एक बार ज़रूर जुड़िएगा हमारे साथ और फिर आप देखेंगे किस तरह से आपका प्रमोशन होता है। बाकी सारी डिटेल्स के लिए आप लोग बने रहिए हमारे साथ। ये पहला जो है सीरीज़ का पहला वीडियो था, अगला वीडियो भी धीरे धीरे आ जाएगा, आप चैनल पे ध्यान रखिएगा, ठीक है। धन्यवाद।